इश्वर का आशिरवाद बांता हूँ कि परमात्मा ने मुझे देश के विकास को तेश गती देने के लिए आपकी सेवा में भेजा है कि पटास साथ साल पहले मैं अपना घर छोड़ करके निकला था तब मुझे भी पता नहीं था कि एक दिन लाल कीले पर तिरंगा फैराओंगा कि पटास साथ साल पहले जब गर ठोड़ा कि सब को छोड़ चुका था सब को छुट गया था लेकिन तब मुझे पता नहीं था कि एक दिन एक सो चालीस करोर भारतिये ही मेरा परिवार बन जाएंगे साथ्यों ना अपने लिए मैं जिया हूं ना अपने लिए मैं जन्मा हूं आपके लिए और आपके बच्चों के उज्वल भविश के लिए जी जान से खप रहा हूं समाज जीवन का स्वाभविक्रम है कि हर परिवार गर का हर मुख्या अपने वारिस के लिए सोचता है योजना बनाता है और कुछ करता भी है मुझे तो वो भी नहीं करना है मेरा कोई वारिस नहीं है अगर मेरा कोई वारिस है तो आप ही मेरे वारिस है एक सोच चालीस करोर देश वासी वही मेरे वारिस है और इसलिए मैं आपके लिए ही दिन रात महनत कर रहा हूँ मेरा पल पल आपके लिए मेरा पल पल तेश के लिए ही और अब सुष्री तिया भारती जी से में आध्रे करूँगी और अपने हाथों से बनाई गई चादर हमारे जन प्रियने का आधरनी स्री नरेंडर मोधी जी को अपने हाथों से घेख गए पर अपने हाथों से बनाई जी को अपने हाथों से जी में आपके जी को अपने हाथों से दो आपके लिए जी को प्रियों से भालता है रंकल्प अडिको बार य्योन शाब य्यून है लेख्यध कर्सोग। लेख्याँ